What's up guys so finally हमारे पास आ गया है IQU Z7 5G आज हम इसका अन्बॉक्स करने वाले हैं Amazon से हमने ये फोन मंगाया है तो इसको unwrap अन्बॉक्स करके देखते हैं ये फोन कैसा out of the box हमको देखने को मिलता है और इस polybag के अंदर हमको ये cardboard box देखने को मिल जाता है यहां पर ये seal लगा हुआ है सारे seal को हम तोड़ देते हैं और seal तोड़ने के बाद ये हमारा IQ का डबबा रहा इसके अंदर और हमको ये bill देखने को मिलता है So जैसे कि आप देख सकते हैं box काफी अच्छा लग रहा है देखने में काफी cool लग रहा है देखने में IQ is really very cool and कुछ details यहां पर है mentions डबबे के ऊपर अंदर and डबबा simply के ऊपर IQ लिखा हुआ है Z7 यहां पर कहीं पर भी mention नहीं है and यहां पर हम इसका ये polybag wrap अटा देते हैं तो इस rapper को हटाने के बाद जैसे कि आप देख सकते हैं डबबा मैट फिनिश में हैं काफ़ी कूल लग रहा है डबबा देखने में simple IQ लिखा हुआ है डबबे के ऊपर and black color में डबबा है and यहां पर यहां पर यूनिक design इस डबबे का यहां पर आपको seal देखने को मिलेगा इस seal को simply आपको हटाना है and अगर आपके case में अगर यह seal टूटा हुआ है in that case आप यह mobile लॉटाल दीजिएगा alright so दोनों तरफ आपको seal देखने को मिलेगा यहां पर साफ-साफ mention भी है seal के ऊपर do not accept if seal is broken so seal हटा दीजिए बहुत simple है and seal हटाने के बाद यह जैसे देख सकते हैं काफी unique design and इसका box opening यहां पर देख सकते हैं inclined cut दिया हुआ है जो काफी एक unique perspective देता है इस डिबे को box खोलते हैं में सबसे पहले phone देखने को मिल जाता है which is under a poly bag wrap यहां पर मैंने जो phone भाई किया है वो blue color में है so mobile हटाने के बाद आपको एक transparent back cover देखने को मिल जाता है which is really very cool company अगर यह देवी आज के समय में तो यह बहुत बड़ी बात है इसकी क्वालिटी है वो भी काफी अच्छी है and इसके अलावा कुछ booklets देखने को मिल जाते हैं आपको इसको साइड में रख देते हैं and यहां पर आप देख सकते हैं बड़ा सा है आपका charger and अगर आप इसके सर पर मार देजागा तो पक्का उसका सर फूर जाएगा काफी बड़ा charger है and यहां पर लिखा है वीवो बड़ा बड़ा जैसे कि आप जानते हैं वीवो पैरेंट कंपनी हाईक्यू की and यहां पर साफ साफ लिखा हुआ है फ्लेश चार्जर 44 वाट so यह फास्ट चार्जर है and आपका मोर दन 50 परसेंट यह हाफ अन आवर में चार्ज कर देगा बड़े आदा हम से आपको साइड में अब अपने में मोवाइल पर आ जाते हैं हमारा आईक्यू जो फोन है वो कैसा दिखता है and उसको सेटप कैसे किया जाता है और कितना समय लगता है सेटप करने में सेटप एक्सपीरियंस क्या है यह साइड जीज हम इसमें इसमें डिसकुस करेंगे and इसको इस पॉली बैक के अंदर से निकानने के लिए आपको बॉटम से मोवाइल को पुछ करना पड़ेगा and जैसे कि आप देख सेकते हैं मोवाइल आपका काफी लॉंग है and काफी light weight है यह phone literally बहुत light weight है इसका I think 170 gram weight है and यहां पे back इसका plastic build का है which is of good quality I will say in hand feel काफी इसका अच्छा है काफी smooth और काफी flagship feel आ रहा है यहां पे 2 camera setup है आपको लग रहा होगा 3 camera setup है but यहां पे नीचे AI लिखा हुआ है and आपको AI LED flash मिल जाएगा और यहां पे कुछ यह लिखा हुआ है camera के बारे में photography high definition वो तो हम बाद में इसका camera test करके देखें कि कितना high definition है इसका phone and यहां पे नीचे AIQOO की branding दे रखी है which also looks very cool and यहां पे इसके front panel पे एक plastic cover देखने को मिल जाता है which is of course good बाद में आप इसको अटा कि यहां पे tempered glass लगवा सकते है and let's boot this phone and boot करते ही सबसे पहले हमको AIQOO 5G लिखा देखने को मिल जाता है and नीचे powered by android as you know this is an android phone which will run on android 13 so यह boot हो गया and IQ 5G लिखा रहा है and boot होने के बाद यहां पे सबसे पहले हमको language selection clearboard रहा है so language हम इसका select कर लेते है and then we will click on next all right यहां पे आपको अपने country select करना है and then यहां पे कुछ agreements आपको tick करने होंगे which is end user agreement, privacy agreement, e-warranty guard, privacy terms, send usage and diagnostic information मैं recommend करूँगा कि आप यह un-tick कर दीज़े, better रहेगा and then simply click on next यहां पे आपको बुलेगा यह वाइफे से connect करने के लिए तो नीचे आपको skip button देखने को मिल जाएगा, set up offline, all right इस पे आपको click करना है and then continue, उसके बाद आपको यहां पे date on time select करना होगा अगर आप इंडिया में रहते हैं तो यहां पे आपका date time call का दावाला रहेगा and then यहां पे कुछ google services accept करेंगे और यहां पे आपको security के लिए screen log, fingerprint, face scan यह साही चीज़े देखने को मिल जाएगी, इसको भी हम बाद में set up करेंगे सो simply आप skip button पे click कर दीज़े and then यहां पे कुछ permissions हैं जो आपको starting में देनी पड जाएगी, यहां पे recommend यहां पे सारी permissions आप दे सकते हैं बस यह personalized recommendations बाला आप बंद कर दीज़े, other than that everything is good to go, alright after that simply click on next and next click करते ही हमको यहां पे पूचेगा कि आपको navigation system कैसा चाहिए, आपको bottom navigation system, three button navigation system चाहिए कि आपको gesture वाला चाहिए, I recommend अगर आप upgrade कर रहे हैं तो यह gesture वाला चूज करें, एक different experience देगा, gesture वाले की सांथ आप जाएं ज्यादा बेटर रहेगा, so gesture पे click करने के बाद we will click on next and then यहां पे जैसे कि देख सकते हैं, funtouch OS congratulations, simply आपको user now पे click करना है and there you go, यहां पे आप जैसे कि देख सकते हैं, phone हमारा setup हो गया, site चीजे setup हो गई है and phone हमारा on हो गया, यहां पे आप अपने apps देख सकते हैं, app install कर सकते हैं, I hope आपको यह video अच्छा लगा होगा, इसका जल्दी में एक review video भी लेकि आऊंगा, जहां पे हम इसका discuss करेंगे features, functions, processor and camera, all right, so stay tuned, इस channel को subscribe कर लिजे, thanks for watching, see you in another one.